आइए स्टूडेंट अब देखते हैं कुछ और क्वेश्चंस। तो यहाँ पर सबसे पहले है इन एपी, ये एपी सीरीज़ की वैल्यूज़ दे रखी है और हमें फाइंड करना है अलग अलग वैल्यूज़ को। तो फर्स्ट वाली सिचुएशन में ए गिवन है, डी गिवन है, ए एन गिवन है, ठीक है, और हमें एन और एस एन फार्मूला से निकाल के दिखाना है कि ये क्या वैल्यू हो सकती है। तो हम अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वाला। तो हमें जो जो चीज़ें गिवन थी वो देख लेते हैं। हमारे पास ए गिवन है फाइव, डी गिवन है थ्री और ए एन गिवन है फिफ्टी, ठीक है। हमें निकालना है एन और एस एन, ये हमें निकालना है बच्चे, ठीक है। अब बड़े ध्यान से समझते हैं। तो मेरे बेटे हम जो है अपने फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। तो हम क्या जानते हैं कि ए एन किसके, ए एन किसके इक्वल होता है, A plus N minus one D, clear है। अब मेरे बच्चे यहाँ पर आपने ए एन की वैल्यू लिख दी फिफ्टी, ए कितना है फाइव, एन हमें निकालना है, डी हमारे पास कितना है थ्री, तो फाइव इधर चला गया, फिफ्टी माइनस फाइव बचा क्या एन माइनस वन और थ्री। समझे मेरी बात को, ये कितना आ गया फोर्टी फाइव, एन माइनस वन और ये कितना है थ्री। अबे थ्री से डिवाइड हो जाएगा फोर्टी फाइव, ये आ जाएगा, तो ये कितना आ गया फिफ्टीन, एन माइनस वन, तो फिफ्टीन के पास वन आ गया, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटीन, आ गई कि नहीं आ गई। तो यहाँ से हमने क्या करा, एन का वैल्यू निकाल लिया। अब हमें क्या निकालना है एस एन। लो जी एस एन के लिए मुझे तीन चीज़ें चाहिए थी, वो मुझे पता है क्या क्या, ए पता है, डी पता है और ये एन पता है। क्लियर है। तो नाउ लगाओ एस एन का formula, S N equal to N by two, ठीक है, two A plus N minus one D, सही है। एन कितना है सिक्सटीन, तो एन कितना है sixteen divided by two, two into A, A कितना है five plus sixteen minus one, D कितना है, डी है जी थ्री, तो कितना आ गया टू से सिक्सटीन कट गया, कितना आया एट, एट आ गया, टेन प्लस ये कितना आ गया फिफ्टीन इंटू में थ्री, तो कितना आ गया एट, टेन प्लस फोर्टी फाइव कितना आ गया एट मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी फाइव, तो मल्टीप्लाई बाय एट फिफ्टी फाइव कितना होता है सर फोर फिफ्टी, कितना होता है फोर फोर्टी, फिफ्टी। देखो ध्यान से कितना होता है, फोर फोर्टी। तो एस सिक्सटीन की वैल्यू निकल के आ गई। तो जिस तरीके से हमारे पास जो चीज़ें गिवन होती हैं हम उसके बिहाफ पर वैल्यू निकाल लेते हैं। तो हेंस हमारे पास जो वैल्यूज़ निकल के आई वो क्या है, एन का वैल्यू निकल के आया सिक्सटीन और एस एन का वैल्यू कितना निकल के आया, ठीक है, वो कितना है फोर फोर्टी। यही हमारा क्वेश्चन था। क्लियर है बेटे, यहाँ तक आ गई। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में बेटे देखो ध्यान से हमें क्या गिवन है उसकी वैल्यू दिखाए। ए कितना है सेवन, ए थर्टीन गिवन है थर्टी फाइव, डी और एस थर्टीन निकालना है, चलो निकाल लेते हैं। तो हमारे पास जो गिवन है हम उसका यूज़ कर लेते हैं। तो हमारे पास ए गिवन है सेवन और ए थर्टीन गिवन है थर्टी फाइव, ठीक है, और हमें डी निकालना है और एस थर्टीन हमें निकालना है जी, डी का वैल्यू और एस थर्टीन का वैल्यू। चलो निकाल लेते हैं। अब बड़े ध्यान से सुनो, हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं A N equal to A plus N minus one D, clear है। हम्म, तो ए थर्टीन देखो ना यहाँ पर, ए थर्टीन इक्वल टू, ध्यान से देखो, ए प्लस एन कितना है थर्टीन माइनस वन डी, यही तो एन होता है। A thirteen A plus twelve D, तो हम तो ये पता कर चुके हैं कि इस तरीके से ये वैल्यू एक कम हो जाती है ना। तो अब बड़े ध्यान सुनो, ए थर्टीन की वैल्यू कितनी है थर्टी फाइव और ए की वैल्यू कितनी है सेवन प्लस ट्वेल्व डी। अब thirty five minus seven equal to twelve D, ये कितना आ गया ट्वेंटी एट। क्लियर है, तो ट्वेंटी एट ट्वेल्व डी ये आ गया twenty eight divided by twelve equal to D, तो ये कट जाएगा, फोर थ्री जा फोर सेवन जा, डी की वैल्यू आ गई जी सेवन बाय थ्री। लो डी का वैल्यू निकल के आ गया। अब मैं निकाल लेता हूँ एस थर्टीन, निकाल लेता हूँ एस थर्टीन। तो एस थर्टीन के लिए फॉर्मूला लगा देता हूँ। तो पहले तो मुझे बताओ एस एन का फॉर्मूला क्या है, N by two, two A plus N minus one D, यही है। यहाँ आ गया thirteen by two, two into A की वैल्यू कितनी है भाई seven plus thirteen minus one, D की वैल्यू कितनी है सर, डी की वैल्यू क्या है सेवन बाय थ्री। क्लियर है, तो ये कितना आ गया thirteen by two, fourteen plus twelve into seven by three. देखो ये कट गया, कितना आया फोर, तो कितना आया thirteen by two, fourteen plus twenty eight, ये आ गया, वैल्यू निकल के आ गई ना ट्वेंटी एट। अब ट्वेंटी एट को फोर्टीन से मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा thirteen by two, एंड ये कितना हो गया? फोर्टी टू ये ट्वेल्व से टू से ये कट गया, कितना बचा? ट्वेंटी वन तो आई क्या value? Thirteen into twenty one solve करेंगे तो आंसर क्या आएगा? टू सेवेंटी थ्री लो जी एस थर्टीन की वैल्यू निकल के आ गई। हमें निकालना क्या था? हमें निकालना था तो हमने लिख दिया भाई साहब हैंस डी का वैल्यू निकल के आया जी सेवन बाई थ्री जो आपने मांगा था, और एस एन का वैल्यू, ठीक है, ये कितना आ गया? टू सेवन थ्री जो हमसे मांगा गया था, ये एस थर्टीन है, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पर हमने ये वैल्यू निकाल के दिखा दी। नेक्स्ट देखते हैं मेरे बच्चे, नेक्स्ट है हमारे पास गिवन है ए ट्वेल्व की वैल्यू थर्टी सेवन, डी की वैल्यू थ्री, फाइंड करना है हमें ए और एस ट्वेल्व। अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पर हमें ए और एस ट्वेल्व फाइंड करना है, क्लियर है। तो कर लेते हैं मेरे बच्चे, जो चीज़ गिवन है उसका यूज़ कर लेते हैं। चलिए करते हैं। यहाँ पर हमें गिवन क्या है, ए ट्वेल्व वो है थर्टी सेवन, डी गिवन है वो है थ्री, तो ए ट्वेल्व ठीक है, इसका यूज़ करते हैं। तो मेरे बच्चे हमें क्या पता है, हमें पता है ए एन क्या होता है, A plus N minus one D. तो अगर मैं ए ट्वेल्व लिखूँगा तो क्या हो जाएगा, A plus twelve minus one D, तो ए ट्वेल्व कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, ए प्लस इलेवन डी, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख दूँ A twelve equal to A plus eleven D, ठीक है। ए ट्वेल्व की वैल्यू कितनी है, देखो ध्यान से, थर्टी, ओ my God, thirty seven, और ए कितना है, ए हमें पता नहीं, डी कितना है थ्री, तो thirty seven equal to A plus thirty three, तो थर्टी सेवन से इधर गया तो कितना आ गया ए की value thirty four, sorry thirty four तो माइनस ही फोर आ गया बेटे। तो ये मेरे पास क्या आ गया, ए का वैल्यू आ गया क्या आ गया, क्लियर है। तो अब हमें जो फाइंड करना था वो देख लो, हमें क्या निकालना था, ए और एस ट्वेल्व, ए तो निकाल लिया, अब एस ट्वेल्व निकालना है, सही है, एस ट्वेल्व निकाल लेते हैं। तो एस एन क्या होता है, एस ट्वेल्व निकालना है जी हमें, एस ट्वेल्व, एस एन क्या होता है, N by two, two A plus N minus one D, एस ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व कितना है, एन कितना है ट्वेल्व, यही बेटा एन की वैल्यू होती है ना जो नीचे है ये, twelve divided by two, two into A, A कितना है फोर प्लस एन कितना है एन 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 एन, ये रहा twelve, twelve minus one, D कितना है, डी है जी थ्री। क्लियर है? तो ये कितना हो गया, ये कट गया सिक्स आ गया, तो सिक्स ब्रैकेट में eight plus eleven into three, तो ये गया six eight plus thirty three. Clear है कि नहीं है? तो एट और थर्टी थ्री को ऐड कर लो, सही है, कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा फोर्टी वन। ठीक है, अब इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं एस ट्वेल्व, तो ये कितना हो गया सिक्स और ट्वेंटी फोर। लो जी एस ट्वेल्व की वैल्यू निकल के आ गई। अब मेरे बच्चे ध्यान से देखो, ध्यान से देखना। हम्म, हम्म। अब यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, hence A equal to four, S twelve की टू फोर सिक्स, ये वैल्यू निकल के आ गई। क्लियर है, यहाँ तक हमने ये सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं बेटे, ये हमारा हो गया, ये हो गया, ये नाउ फोर्थ है। ए की वैल्यू कितनी है माइनस फिफ्टीन, ए की वैल्यू कितनी है माइनस फिफ्टीन, एस की कितनी है, एस टेन की वन ट्वेंटी फाइव, डी और ए टेन निकालना है। चलिए करते हैं यहाँ से। हम्म। तो यहाँ पर जो हमें वैल्यूज़ दे रखी हैं, सही है जी, वो लिख लेते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखें इस बार जो है ना हमें डी और ए टेन दोनों निकालने हैं, डी और ए टेन। तो उसकी सोल्यूशन निकालने के लिए हमें अपनी वैल्यूएशन को पुटअप करना पड़ेगा। ठीक है, तो नाउ अब हम यहाँ पे वैल्यू पुटअप कर लेते हैं। ठीक है, हम्म, हमारे पास जो भी वैल्यूज हैं उसे लिख लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास ए एन गिवन है फिफ्टीन और हमारे पास एस टेन गिवन है minus sorry one twenty five. Clear है, तो हमें जो चीज़ निकालनी है डी ए टेन, डी निकालना है जी और ए टेन निकालना है जी। ठीक है, अब बड़े ध्यान से समझते हैं और इसकी वैल्यूशन को लिखते हैं। तो हमारे पास क्या है, ए एन नहीं था, ये ए थ्री था, है ना, ए थ्री है। जब भी तो मैं कहूँ क्वेश्चन में गलती कहाँ आ रही है, इसको दोबारा लिख लेते हैं। यह है ए थ्री कितना है माइनस का है ना, हम्म, ये है माइनस फिफ्टीन। अब बड़े ध्यान से समझते हैं, ध्यान से करते हैं। अब हमारे पास एक चीज़ हमें पता है, उसका हम ना यूज़ कर लेते हैं। हम जानते हैं कि ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one D के। ध्यान से देखते रहना बच्चे। तो ए थ्री कितना है, A plus three minus one D, तो ये हो जाएगा बेटा A three equal to A plus two D. Clear है बेटा? अब ये जो है ना वैल्यू पुट कर लेते हैं, यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं, तो ये कितना आ गया minus fifteen A plus two D. Clear है? यहाँ पर ये चीज़ आ गई। अब यहाँ पर ना सोचने वाली बात पता क्या है, यहाँ पे ना तो मुझे ए की वैल्यू पता है और ना ही मुझे डी की वैल्यू पता है, तो ये एक इक्वेशन बन के फंस गई। क्लियर है? अब मैं यहाँ पे ना एक चीज़ करता हूँ, यहाँ ना एस एन का फॉर्मूला लगाता हूँ। एस एन क्या होता है, एस एन होता है एन बाय टू ब्रैकेट में two A plus N minus one D. अब यहाँ पे क्या है, एस टेन कितना हो जाएगा, ten divided by two, two A plus, सही है जी, एन कितना है टेन माइनस वन और ये आ गया डी। तो S ten, S ten equal to two से टेन कट गया, कितना आंसर आया फाइव, ये आ गया two A plus nine D. अब मेरे बच्चे ध्यान से सुनो, एस टेन की वैल्यू कितनी गिवन है one twenty five equal to five two A plus nine D. तो अब ये वन ट्वेंटी फाइव से फाइव बाइट बचा क्या, two A plus nine D. अब ये इससे कट गया ना, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव, आ कितना आ गया twenty five equal to two A plus nine D. Clear है? अब मेरे बच्चे ध्यान से, अगर मैं ध्यान से कोशिश करूं तो ये भी एक इक्वेशन है और ये सेकंड इक्वेशन मान लेता हूं, और ये भी एक इक्वेशन है, इसको मैं क्या मान लेता हूं, फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूं। तो अब मेरे पास दो इक्वेशंस आ गई हैं। अब इन दोनों इक्वेशंस को मैं सॉल्व कर लेता हूं, जिससे कि मेरे पास कोई ना कोई वैल्यू निकल के आ जाएगी। क्लियर है? तो मैं वही करता हूँ, ध्यान से देखते हैं। तो मैंने क्या करा, पहली इक्वेशन लिखी, ये लिखी A plus two D equal to minus fifteen, दूसरी लिखी two A plus nine D equal to twenty five. अब मेरे बच्चे इन्हें मैं सॉल्व करता हूँ। तो सॉल्व करने के लिए पहले मैं मेन बना लेता हूँ, इस टू को यहाँ लिखता हूँ और इसके आगे वन मान लेता हूँ इस नंबर से। अब मैं इनकी मल्टीप्लाई, टू को सब नंबर से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कहता है two A plus four D equal to minus thirty. अब वन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो two A plus nine D equal to twenty five. तो पहले ना मैंने क्या करा, इन्हें इक्वल कर दिया बच्चे। अब मैं इन्हें सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो plus minus plus minus plus minus, तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। क्लियर है, ध्यान से समझता। अब ए से ए कट गया, सही है, टू ए से टू ए कट गया ना मेरे बच्चे। अब नाइन डी में से क्या हुआ, फोर गया, क्योंकि नाइन जो है माइनस का है और ये तो आ गया minus five D equal to minus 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 plus हो गए, और क्या आ गया ये, ये आ गया आपके पास minus and fifty five. D की वैल्यू निकाल लेता हूँ तो minus fifty five divided by minus five cut गया तो आ गया इलेवन, तो डी का वैल्यू तो आ गया जी इलेवन। अब यहाँ पर आपके पास डी का वैल्यू निकल के आ चुका है। अब बहुत ही ध्यान से समझो, मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है एस, हाँ ठीक है ना, हाँ बिल्कुल ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, ए टेन की वैल्यू निकालनी है, निकाल लेते हैं सर, ए टेन की वैल्यू निकाल लेते हैं सर। तो ए टेन, तो पहले तो मुझे पता है ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one D, तो ए टेन कितना हो जाएगा sir, A plus ten minus one D, A ten कितना हो जाएगा sir, A plus nine D. अब मुझे देखना है तो ए टेन, ए कितना है sir, minus fifteen plus nine into D is eleven, तो minus fifteen plus ninety nine. Clear है, आ रही है समझ में? तो ये इसमें से माइनस कर लेते हैं, ठीक है, तो वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो माइनस फिफ्टीन और नाइनटीन को माइनस करो तो कितना आएगा, नाइन में से फाइव गए फोर और नाइन में से वन गए सिक्स, तो हमारे पास क्या आ गया, ए टेन की वैल्यू सिक्सटी फोर, ये वैल्यू निकल के आ गई। तो हमें ये जो वैल्यूज़ गिवन थी हमने क्या करा, इसका यूज़ करा और वैल्यू फाइंड आउट कर ली।